आप सभी का स्वागत है। आप सभी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन शुरुआत मैं करने वाला हूं। अगर आप सभी को NCERT Biology परमानेंटली बिना कंफ्यूजन का याद रखना है तो आपको फिल इन दी ब्लैंक्स और ट्रू फॉल्स क्वेश्चंस करना है, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस करना है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस तो आप करते रहें, पाँच मिनट में आपको इसका इंपॉर्टेंस समझ में आ जाएगा। और हाँ, इसको देखें, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा, पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, आप सभी सब्सक्राइब जरूर कर लें। हाँ, मुझे कराना चाहिए, आप सभी इंटरेस्टेड हों तो मैसेज और सब्सक्राइब जरूर कर लें। शुरू करते हैं, इसको देखें आप सभी। सबसे पहले आप सभी को बता दूं, यहाँ पे पहले पहला question, male reproductive system is located in. मैं थोड़ा फास्ट चलूंगा, आप सभी वीडियो को पॉज करके भी कर सकते हैं। अब male reproductive system is located in the, एक एक लाइन आपको NCERT कवर करूंगा मैं, ठीक है। बताएं आप सभी, पहला इसमें सोच लिए होंगे, इसका आंसर पेल्विस रीजन होगा। Second, testis are situated outside the dash within a pouch of scrotum. बताओ यहां पे क्या होगा, पढ़ो एक बार। एब्डोमिनल कैविटी होगा। इतना टाइम नहीं मिलेगा आपको, एक एक लाइन अगर आपको टिप पे है तो करना पड़ेगा। Third number, scrotum help in maintaining the dash of the testis. अब देखिए आप NCERT की लाइन पढ़ते हैं, यहाँ भी लाइन क्लियर हो रहा है, लेकिन बीच में ऑप्शंस ट्रू फॉल्स दे दूंगा ताकि देखने आपको कितना ज्यादा आपने कंसंट्रेशन से NCERT पढ़ा है, ठीक है, कंसंट्रेशन से। ये low temperature. Fourth number, each testis is oval in shape with a length of about dash and a width of about dash, ठीक है। चलिए बताइए, वीडियो को पॉज करें आप सभी। ये फोर टू फाइव लेंथ होगा और टू टू थ्री आपको विड्थ होगा। Fifth number, testis has about dash compartment and dash, क्या कहते हैं इसको? 250 कंपार्टमेंट और टेस्टिकुलर लोब्यूल इसे कहते हैं। ये बताएं, each lobule contain two to three highly coiled seminiferous tubule, true और फॉल्स आपको बताने हैं, बताइए आप सभी। आ, इसका आंसर फॉल्स होगा, यहाँ पे टू नहीं होगा, यहाँ पे वन टू थ्री होता है। चलिए next, male germ cell are called, क्या कहते हैं बताइए, पता होगा, spermatogonia. Eight number, the male germ cell undergoes dash division finally leading to sperm formation, बताइए, म्यूटिक डिवीजन, ठीक है। आप वीडियो को पॉज करके भी कर सकते हैं। Ninth number, Sertoli cell provide nutrition to the dash cell, बताएं आप सभी। नाइन्थ नंबर, इसका आंसर जर्म सेल होगा। Tenth number, the region inside the seminiferous tubule called interstitial space, true and false, बताइए, पढ़िए इसको फिर से आप खुद से।
यहाँ पे फॉल्स होगा। यह क्या होगा? आउटसाइड। क्या होगा? Outside. The region outside this seminiferous tubule. Eleven number, Leydig cell synthesis and secrete testicular lobule called Sertoli cell. बताइए आप लोग, फॉल्स होगा, यहाँ पे एंड्रोजन होगा। Next, other immunological dash cell are also present, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन वाला, बोलो इसका क्या होगा? Competent cell, competent cell. Thirteen number, the seminiferous tubule of the dash open into the dash through rete testis. बताइए आप सभी, थर्टीन नंबर। वीडियो, वीडियो को पॉज करके वापस कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे टेस्टिस होगा और यहाँ पे वैसा इफ्रेंसिया होगा। फोर्टी नंबर बताएँ, vasa efferentia leave the testis and open into epididymis located along the dash surface of the, uh, testis. Surface बताइए। मेरा मानना है कि NCERT का एक एक वर्ड आपके यहाँ पे होना चाहिए फिट और आपके टिप पे होना चाहिए, दैट्स इट। पोस्टीरियर सरफेस, यहाँ पे पोस्टीरियर सरफेस। ये बताइए, epididymis leads, uh, to the vasa deferens that descend to the abdomen, true and false. अंदाजा लग गया होगा, ये फॉल्स होगा, यहाँ पे, uh, डिसेंट नहीं होगा, एसेंट होगा, ऊपर चढ़ता है, ठीक है। ये बताइए, penis is the male external genital, ये ट्रू है, ये लाइन सही है। अब आप सभी को ये मैंने जो दिया है ए बी सी डी, यहाँ पे आपको करना है, काम करो, यहाँ पे ए बी सी डी, यहाँ पे जो लिखो, यहाँ पे कॉपी पर लिखो, अभी वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। और NCERT का जो पेज है उस पर एग्जैक्ट डायग्राम है वही है, आप वहाँ देखो आपने कितना सही किया, लिखो यहाँ पे, देखने से समझ में नहीं आता है, लिखो आप यहाँ पे, ठीक है। बस मुझे आप सभी को अभी इतना ही कराना था। अभी मैं आपको बता दूं कि एक चैप्टर से मिनिमम डेढ़ सौ से दो सौ क्वेश्चन आपको कराऊंगा मैं, और थोड़ा टाइम लगेगा। पूछोगे भैया कब से, मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन सेट करने में टाइम लगता है। इंटरेस्टेड हो तो मैसेज करो और सब्सक्राइब करके रखो। मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि, अ, मैक्सिमम फर्स्ट सितंबर से मैं स्टार्ट कर दूंगा। तब तक आप चैप्टर्स को फिनिश करो, पीछे का करो, अच्छे से अच्छे से करो। मैं एक बार स्टार्ट कर दिया तो डेली एक चैप्टर्स मैं कवर करा दूंगा और लाइव क्लास में ट्राई करूंगा लाइव क्लास करने का। चलो, मुझे आप सभी को यही बताना था। एक बार कमेंट करके बताओ कितना इफेक्टिव है। मुझे, मैं मानता हूं कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से, अ, फार देन बेटर ये है। आई बस समझ में। चलिए, तो मुझे आप सभी को अभी इतना ही बताना था। अ, चलो अभी कितना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।